कि बिहार में मध्यावती चुनाओं होंगी वो चुनाओं आते आते तक ही तैया होता और अभी तो समय है मैं इतना ज़रू वादा करता हूं कि जब तक चुनाओं की गोचना होगी तब तक अड़वंदन का स्वरूप तैक कर लिया जाएगा और उसको साजा भी किया जाएग बठां मेन अभामलों का ध्यान के इंदरत है अगामी दोजावादाओं के जो चुनाओं होने हैं और उससे पहले मैं वार वार में इस बात को कहता हूं और मैं मानता हूं कि बिहार में मध्यावती चुनाओं होंगे बिहार विधान सबाओं के तो हम लोगी पूरी पूरा दिखान हम लोग का केंद्रत है उस मध्यावती चुनाओं में और लोकसभा 24 पर लोकसभा 24 की आप बात कर रहें जब आप बर्सी कारकरम को ले करके स्वर्गे राम विलास पासवान जी के बर्सी कारकरम को ले करके वहां आमंतरन दिने के लिए पहुंचे थे उस दौरान भी आप यही कहते हुए नजरायत है कि अभी यह अनुकूल परिस्थिति नहीं है कब तक लग रहा है यह अनुकूल परिस्थिति वनेगा जिस पे गठवंदन तक की बात क्योंकि आप मधवी चुनाव की बात कर रहा है तो आप ही ने यह बात कहा है उप चुनाव के बात की ज प्राजा किया जाता है कितने गडबंदन हैं ऐसे पिछले ही चुनाओं में हम लोगों ने देखे कि चुनाओं की घोशना तक जो दल विपक्ष के साथ चुनाओं लड़ रहे थे चुनाओं की घोशना होते होते तक वो लोग इस तरफ आ गया तो गडबंदन का जो बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर लिए ओजे गो घंटी बा उकरा बटन दबा देला से कुल सतीक और मारक ख़बर रुवा मुफ्त में मिल जाए अगर रुवा पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता ने तो जोईन बटन दबा दिए पेटियम नमबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद